Sanyogitaganj police ने लूट करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार कर रिमांड पर लिया है। एमआईजी निवासी पीड़ित ने उनके खिलाफ मोबाइल लूट का प्रकरण दर्ज करवाया था। आरोपियों में से एक ने अपनी बहन को Raksha Bandhan पर लूट का मोबाइल गिफ्ट किया था, वहीं दूसरा मोबाइल अपनी गर्लफ्रेंड को दिया था।
दरअसल पकड़े गए आरोपियों के नाम रोहित पिता ताराचंद काला निवासी इदरिस नगर और सन्नी पिता सुरेश यादव निवासी मूसाखेड़ी है। दोनों ने एक दर्जन वारदात करना कबूल किया है। आरोपी रोहित की गर्लफ्रेंड सीमा काली ने Instagram पर रील बनाई थी। इसमें वह चाकू के साथ दिखाई दे रही है। वहीं सन्नी का फोटो पिस्टल के साथ है। यहीं से पुलिस रोहित तक पहुंची। रोहित ने अपनी बहन को राखी पर लूट का मोबाइल गिफ्ट किया था। रोहित तक पुलिस उसके जीजा बिट्टू के माध्यम से पहुंची। बिट्टू ने साले द्वारा दिए गए मोबाइल में सिम लगाई थी, जिसके बाद लोकेशन के आधार पर पुलिस बिट्टू को पकड़कर थाने ले आई। उसने रोहित का नाम कबूला। जब रोहित को गिरफ्त में लिया तो उसने सन्नी की जानकारी दी। रोहित ने अपनी गर्लफ्रेंड सीमा काली को भी मोबाइल देने और लूट के माल को बेचने के बाद उससे मिले पैसे उस पर खर्च करने की बात बताई थी। सीमा ने अपने Instagram अकाउंट पर रील अपलोड की थी। पुलिस ने रोहित का Instagram अकाउंट ओपन किया तो उसमें सीमा के चाकू के साथ रील दिखी। उक्त चाकू भी रोहित ने ही उसे दिया था। हालांकि लूट की वारदातों में सीमा का हाथ नहीं मिला, लेकिन पुलिस आर्म्स एक्ट में उस पर भी कार्रवाई करेगी।